Hi friends, welcome back to my channel. तो आज मैं आप लोगों के, के लिए एक रेसिपी लेके आई हूँ जो कि बच्चों के लिए है। तो अगर बच्चे दूध पीने में बहुत ज़्यादा नाटक करते हैं कि हॉर्लिक्स नहीं पीना है, कॉम्प्लान नहीं पीना है, तो ये एक पाउडर मैं लेके आई हूँ। तो चलिए इसको बनाती हूँ। और इसको बनाने के लिए मैंने कुछ ड्राई फ्रूट लिया है, जैसे कि यहाँ मैंने कुछ बादाम लिया है और कुछ मूंगफली है और थोड़े से पिस्ता और थोड़ा सा काजू, और यहाँ मैंने थोड़ा सा मखाना लिया है। तो तो चलिए इसको बनाते हैं। इसको बनाने के लिए मैंने एक कढ़ाई लिया है और उसमें मैं ये जो मूंगफली है मैं इसको डाल के थोड़ा सा फ्राई कर लूँगी। तो आप इसको लो फ्लेम पे फ्राई करिएगा और जब मूंगफली थोड़ा सा फ्राई हो जाएगा तो जो भी सारा ड्राई फ्रूट था सब हम इसमें डाल देंगे। बहुत ज़्यादा ड्राई फ्रूट यूज़ नहीं करना है क्योंकि बच्चों के लिए है, तो काजू बहुत थोड़ा सा दिया है मैंने। तो देखिए ये सारा चीज़ जो है वो फ्राई हो गया है और अब इसको मैं निकाल लूँगी, थोड़ा सा ठंडा कर लूँगी। और फिर इसी कढ़ाई में जो मखाना था उसे भी मैं फ्राई कर लूँगी। तो देखिए ये कितना सुंदर फ्राई हो गया है। अब इसको थोड़ा ठंडा होने के लिए मैं रख देती हूँ और जो बाकी जो मखाना मैंने लिया था अब इसे भी मैं फ्राई कर लूँगी। तो ये दो मिनट जितना मैं इसे फ्राई करूँगी। और इसको फ्राई करने के लिए तेल या फिर घी किसी भी चीज़ का इस्तेमाल हम लोग नहीं करेंगे। तो ये बस देखिए दो से तीन मिनट जब हो गया तो देखिए ये जो मखाना है हमारा वो अच्छी तरह से फ्राई हो गया। अब इसे भी मैं निकाल लूँगी और इसके बाद ये भी थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा ये सारा चीज़। इसके बाद मैं एक ग्राइंडिंग जार में इन सारे चीज़ों को डाल के डाल दूँगी मैं। और इसमें मैं एक चम्मच चीनी डाल दूँगी ताकि अच्छे से ये एक फ़ाइन पाउडर बन जाए और मैं बहुत अच्छे तरह से इसे पीस लूँगी। तो अभी मैं दिखाती हूँ, देखिए मैं पीस ली हूँ और कितना बढ़िया इसका जो पाउडर है ये बन के तैयार हो गया है। तो आपके बच्चे भी अगर हॉर्लिक्स या फिर कॉम्प्लान या फिर कोई भी बाहर का जो protein पाउडर होता है वो नहीं पीना चाहते हैं तो आप ये बना सकते हैं और इसको आप दस से पंद्रह दिन तक के लिए स्टोर करके रख सकते हैं ऐसे। तो मैं तो ऐसे ही करती हूँ, एक कांच के बॉटल में मैं स्टोर करके रख देती हूँ और दस से पंद्रह दिन तक आप कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप इसको दूध में डाल के दे सकते हैं। और कांच का बोतल अगर ना हो तो आप इसे एक एयर टाइट जो कंटेनर होता है उसमें भी रख सकते हैं और बिल्कुल ये ख़राब नहीं होता है। तो अगर आप लोगों को ये आइडिया अच्छा लगा हो तो शेयर करिए और अपन यूज़ करिए, अपने बच्चों को भी पिलाइए और बच्चे क्या आप बड़ों को भी दे सकते हैं। और वीडियो को।